नमस्ते everyone, my name is Nalini and welcome to my kitchen. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। methi का मौसम आ चुका है, सर्दियाँ भी आ गई हैं, तो सोचा क्यों ना आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लाऊं जो मैं अक्सर बनाती हूँ, काफ़ी हेल्दी भी है और ये सभी को बहुत पसंद आएगा। आप इसे लंच और डिनर में बना सकते हैं फटाफट। इसमें बहुत ज़्यादा आपको टिटिम्मा करने की ज़रूरत नहीं है, आसानी से बनता है, काफ़ी सेहतमंद और स्वादिष्ट है। तो आइए देखते हैं हमने ये methi की सब्जी कैसे बनाई paneer के साथ। इसके लिए एक पैन में मैं थोड़ा सा सरसों का तेल डाल रही हूँ, एक बड़ा चम्मच। और उसके बाद जब तेल गर्म हो जाए तो कुछ खड़े मसाले जैसे दालचीनी, जावित्री, तेज़पत्ता, और ये तेज़पत्ता काफ़ी बड़ा था तो मैंने इसको दो टुकड़े में काट दिया है। इसके बाद मैं इसको तेल में इस तरीके से मिक्स कर दूंगी ताकि इसका अच्छा सा फ्लेवर आ जाए। उसके बाद ना टमाटर और प्याज मैंने साथ ही में ग्राइंडर में पीस करके डाल दिया है। दो टमाटर, दो मीडियम आकार का प्याज है और जी एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट डाल दीजिएगा। आप चाहें तो सिर्फ अदरक और हरी मिर्च का भी पेस्ट डाल सकते हैं। इसको मिक्स करके एक बड़ा चम्मच यहाँ मैं नमक डाल रही हूँ। नमक आप स्वाद अनुसार डालें। नमक इस स्टेज पे इसलिए डाला है ना, ये जल्दी गलेगा और जी हमारा टाइम भी बचेगा। ये देखिए धीरे धीरे ये आप देख रहे होंगे इसका पानी काफ़ी सूखने लगा है। ठीक है, इस स्टेज पे हम methi डालेंगे। methi यहाँ दो कटोरी है, यानी कि ग्राम में अगर बोलें तो 150 ग्राम्स है। ठीक है, आप फाइनली चॉप करके भी डाल सकते हैं या सिर्फ लीव्स को जैसे मैंने डाला है इस तरीके से भी डाल सकते हैं, इससे भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। अब इसको हल्का सा हमें भूनना है दो से तीन मिनट के लिए। बहुत जल्दी methi भून जाता है और बहुत ज़्यादा भूनने की भी ज़रूरत नहीं है, नहीं तो इसका जो पोषक तत्व है वो ख़त्म हो जाएगा। आप हरी सब्जियां जितना कम पकाएं उतना अच्छा है। ठीक है जी, थोड़ा एक्सप्लेन इसलिए कर देती हूँ वीडियो में, कभी-कभी वीडियो बिगनर्स भी देखते हैं ना, तो मुझे ये बातें बतानी होती है और आप सभी को तो पता ही होगी। अब डाला मैंने एक छोटा चम्मच हल्दी, एक बड़ा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर का। अब जी वो ट्रिक करना है जिसकी वजह से ये लाजवाब बनेगा। एक छोटा चम्मच शाही paneer मसाला, आधा छोटा चम्मच सांभर मसाला पाउडर और आधी छोटी चम्मच ही मैं डालूंगी किचन किंग। ये तीनों मसाले अक्सर हमारे किचन में होते हैं ना, थोड़ा थोड़ा ना आप सब्जियों में डाल दिया करें, इससे बड़ा ही डिलीशियस स्वाद आता है बिना अलग से gravy पकाए। होटलों में क्या होता है, रेड gravy येलो gravy अलग अलग से पकाते हैं, आपको ज़रूरत नहीं है। अब ना जी आपको खौलता हुआ पानी एक एक चम्मच डाल के इसे पकाना है ताकि मसालों का कच्चापन एकदम ख़त्म हो जाए। अगर आपने यहाँ पे मसाले नहीं पकाए तो फिर आपकी सारी मेहनत बेकार हो जाएगी। आप कहोगे नलिनी ने बताया नहीं। मैं हमेशा जब इस तरह का करी वाली सब्जी बनाती हूँ ना, तो एक भगोने में दूसरे बर्नर पे पानी गर्म करने डाल देती हूँ।
इसे ढक करके बस दो मिनट के लिए कुक करेंगे। अब आप देख रहे होंगे ना, तेल सब्जी ने छोड़ दिया है, बहुत ज़्यादा इसे कुक नहीं करना है। अब यहाँ पे मैं बॉयल मटर डाल रही हूँ, साथ में ये है paneer. मटर वन फोर्थ कप है और paneer डेढ़ सौ ग्राम है। चार काजू और एक चम्मच मलाई का मैंने डाला पेस्ट। इसको डालने से थोड़ी रिचनेस आ जाएगी। आप इसे स्किप भी कर सकते हैं, सिर्फ मलाई और सिर्फ काजू का पेस्ट भी डाल सकते हैं। अब गर्म पानी को सेम मिक्सर ग्राइंडर में मैंने डाल दिया था, जिसमें काजू पीसा है, ताकि कोई भी चीज़ वेस्ट ना हो। और इसी स्टेज पे आपको जितनी भी करी चाहिए सब्जी में, इसी स्टेज पे डालना है, इसके बाद मत डालिएगा, नहीं तो फिर वो अच्छा फ्लेवर नहीं देगा। ठीक है, गर्म पानी डालेंगे तो सब्जी में अच्छा रोगन भी आएगा और सारे मसाले अच्छे से फूलेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो Nalini's Kitchen सब्सक्राइब कर लीजिएगा। प्लीज़ मुझे आगे बढ़ाइए, आपकी मदद की ज़रूरत है। ढक करके दो से तीन मिनट और कुक करेंगे। आप देखिए ऊपर कितना सुंदर कलर आ चुका है। बहुत ज़्यादा इसे कुक नहीं करूँगी, हरी धनिया डालूँगी। हरी धनिया से इसकी पौष्टिकता और भी बढ़ जाएगी। धनिया डालने के बाद मैं एक से दो मिनट और कुक करूँगी ताकि धनिया का जो फ्लेवर है ना वो भी अच्छे से सब्जी के अंदर आ जाए। और आप देखेंगे कि इसके बाद कलर और भी अच्छा आएगा। यही कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जो आपको फॉलो करना चाहिए। अब कलर देखिए सब्जी का, मज़ा आ गया ना। ये है Nalini's Kitchen का करिश्मा। जी हाँ, बड़ी मेहनत से सर्च करती हूँ, कोर्सेज करती हूँ और अपने घर में बना करके देखती हूँ। जब वो अच्छा होता है तभी उसका वीडियो आपके लिए लेकर आती हूँ। लुक एट द gravy, आप देख रहे हैं मैंने कोई तामझाम नहीं किया। बिल्कुल 10 से 12 मिनट के अंदर ये रेस्टोरेंट से भी अच्छी सब्जी बनके तैयार हो जाती है। मेथी मटर paneer जो भी कहिए इसको, मेथी मटर मलाई कहिए, लेकिन बड़ी ही स्वादिष्ट और फटाफट बनती है। ऊपर से थोड़ा सा हरी धनिया डाल दीजिए गार्निशिंग के लिए, आप सजावट के लिए फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं। ये देखिए कैसा लग रहा है। प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इंस्टाग्राम पे जुड़िए नलिनीज़ डॉट किचन पे। अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।